हे नमस्कार मैं रवी स्वागत है आपका हमारी चैनल न्यू कंप्योटर लिंक में आज हम जानेंगे कि आप अपने कंप्योटर में वेब कैमेरा कैसे इंस्टॉल करें वेब कैमेरा इंस्टॉलेशन के सभी प्रोसेस मैं इस वीडियो में डीटेल में बताऊंगा तो इस औस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये वीडियो प्रömोसेनल वीडियो नहीं है ये मैं Αनेशन और लाज शेयर करने के लिए बना रहा हूं आज मैं आपको फ्रंट्टे कं से वेब कैमेरा को इस चैनलर करने बारे मैं बताऊंगा प्रेंटे कंपनी का ये जो वेब कैमरा है इस वेब कैमरा में माइक और फ्लेसलाइक इनबिल्ड होता है इसे मैं सबसे पहलőं अन्बाक्स कर लेता हूं इसके अंदर एक ड्राइवर सीडिय होता है जिससे आप web camera को अपने computer में install करेंगे साथ ही एक user manual होता है यहाँ से आप इस camera के features और installation process देख सकते है यह हमारा fronte का web camera है इसमें दो jack होते है पहला USB जिससे आपका camera connect होता है और दूसरा jack mic के लिए होता है इस तरह आप अपने web camera को adjust कर सकते है यहाँ से आप अपने camera को mount कर सकते है camera के नीचे में grip बना हुआ है जिसके मदद से आप camera को table में या किसी भी surface में आराम से set कर सकते है इस camera के पीछे एक button होता है जिसकी मदद से आप इस camera का flashlight on off कर सकते है ज्यादा तर web camera plug and play होते है अगर आप windows 8 या windows 10 यूज़ करते है तो आपको web camera का driver installation करने का ज़रूरत नहीं है सबसे पहले आप अपने web camera को अपने computer या laptop में connect कर ले आप directly अपने computer में search करेंगे camera यहाँ से आप अपने computer के camera को open कर ले यहाँ से आप directly web camera का use कर सकते है अगर आप अपने computer में camera on कर रहे है और आपके computer में camera open नहीं हो रहा है उसके इसमें आप web camera का driver install कर ले web camera का driver web camera के box में होता है आप उसे अपने computer में लगा ले यहाँ से इसे हम run करेंगे यहाँ install driver and app में क्लिक करेंगे यहाँ next करें इसे close कर दे यहाँ से आप अपने computer को restart कर ले हमारे computer में web camera install हो चुका है मैं इसे open करता हूँ यहाँ से आप अपने computer में web camera को access कर सकते हैं अगर आप किसी दूसरे brand का web camera install करना चाते हैं तो installation का process same होता है आप जिस भी brand के web camera को install करना चाते हैं उसका driver का cd उस camera के box में होता है वहां से आप web camera के driver को अपने computer या laptop में install करके use कर सकते हैं मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने computer या laptop से online classes या online meeting कैसे कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले Thank you